क्या आप जानते हैं कि अगर पाप आपके अंदर है तो आप एक जिंदा लाश हैं। अगर पाप आपके अंदर है तो आप एक लाश की तरह अपने जीवन को जी रहे हैं। Praise the Lord. यीशु मसीह धरती पर क्यों आया? क्योंकि आपको आपके पापों से छुड़ाने के लिए, आपको जिंदा करने के लिए। आपको पता है, जब तक आप प्रभु में नहीं थे आपकी आत्मा मरी हुई थी। Praise the Lord. आप बिना आत्मा के, मरी हुई आत्मा के आप घूम रहे थे, आप सारे काम कर रहे थे, लेकिन एक आपकी आत्मा मरी हुई थी। आप कौन है आपको पता है? आप एक आत्मा हैं, आपके पास प्राण है और आप शरीर में रहते हैं। बोलिए, मैं आत्मा हूं, मैं आत्मा हूं, मेरे पास प्राण है और मैं शरीर में रहता हूं। अब सोचिए आप, अगर आप आत्मा हैं और आप मरे हुए हैं तो कैसी जिंदगी निभा रहे हैं आप? क्योंकि अगर पाप आपके अंदर है तो आपकी आत्मा मरी हुई है। आमीन। अब सोचिए कि यीशु ने क्या किया आपके अंदर आकर। आज मैं आपको बताऊंगा कि पवित्र आत्मा क्या है और पवित्र आत्मा कैसे आपकी सहायता करता है। ध्यान से आज के वचनों को समझिएगा, आपका जीवन बदलेगा। आप नहीं जानते आपके पास परमेश्वर का सामर्थ है। आप जानते हैं पवित्र आत्मा कौन है? जिसने परमेश्वर के मुख से निकले वचनों को आकार दिया, रूप दिया। उसने बोला उजाला हो, उजाला हो, हो गया। किसने क्या किया उजाला? पवित्र आत्मा ने। Praise the Lord. पिता ने कहा वचन, वचन ने कार्य किया और पवित्र आत्मा ने उसको रूप दिया। वो पवित्र आत्मा परमेश्वर, जब आप उसको चरणों में आते हैं, जब आप बपतिस्मा लेते हैं, जब आपकी आत्मा जिंदा होती है, तो परमेश्वर अपनी आत्मा आप में डालता है। आप जानते हैं, परमेश्वर ने आपको अपनी आत्मा दी है।
क्यों दी है आपको अपनी आत्मा? जब परमेश्वर ने आपको पापों से छुड़ाया, आपको पवित्र किया, लेकिन पवित्र होने के बाद भी क्या वो पाप जो संसार में आपका पीछा नहीं कर रहे हैं? कर रहे हैं। क्या वो आपके अंदर नहीं आ रहे हैं? आते हैं। पवित्र आत्मा क्यों है? ताकि आपकी सहायता करे उन पापों को अपने अंदर से भगाने के लिए, उन पापों को अपने शरीर में ना आने के लिए पवित्र आत्मा आपकी सहायता करता है। आमीन, हालेलुया। यूहन्ना चौदह का, हालेलुया, यूहन्ना चौदह का सोलह पढ़िए, जल्दी पढ़िए, चौदह, चौदह का सोलह।
मैं पिता से विनती करूंगा और वो तुम्हें एक और सहायक देगा कि वो सर्वदा तुम्हारे साथ रहे।
आमीन। पवित्र आत्मा सर्वदा आपके साथ रहने के लिए है। पवित्र आत्मा, उसका आत्मा सदा आपके साथ रहने के लिए, आपकी सहायता के लिए है। आमीन। जब आपकी आत्मा जिंदा हुई तब आप जान पाए कि पाप क्या है। जिसे झूठ बोलना आप एक अपना कार्य समझते थे, झूठ बोलना भी एक कार्य है, धोखा देना भी आज की दुनिया में एक काम है यार। लेकिन पवित्र आत्मा आपको बताता है कि झूठ बोलना पाप है। जब आपकी आत्मा जिंदा हुई तो आपको एहसास हुआ कि नहीं, झूठ बोलना पाप है, संदेह करना पाप है। आमीन। तो यीशु मसीह क्या कहता है कि मैं तुझे एक सहायक दूंगा। इसी का 26 पढ़िए, छब्बीसवां, चौदह का छब्बीस, जॉन 14:26।
परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा, जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा, वो तुम्हें सब बातें सिखाएगा।
वो तुम्हें सब बातें सिखाएगा। हेलो लोग, कितने लोग सीखना चाहते हैं? Praise the Lord. क्या कहता है यीशु कि पवित्र आत्मा जो यीशु, जो परमेश्वर मेरे नाम से देगा, वो तुम्हें सब बातें सिखाएगा। आमीन। आपको किस तरीके से रहना है, आपको किस तरीके से आचरण करना है, किस तरीके से प्रार्थना करनी है, किस तरीके से वचनों को पढ़ना है, किस तरीके से उन वचनों को अपने व्यवहारिक जीवन में लाना है, ये पवित्र आत्मा सिखाएगा आपको। आमीन। एक मसीह का जीवन हमेशा, जब तक वो जीवित है इस धरती पर, उसका जीवन सीखने के लिए ही है।
कई बार आप ठोकर खाते हैं क्योंकि आप समझते हैं कि हम सीख गए, हमको पंद्रह साल हो गए चर्च में आते हुए, हमने दस बार Bible ही पढ़ ली है, हमें सब कुछ आता है, सब कुछ आता है हमें, हमें क्या करना है क्या नहीं करना, प्रभु कौन है, पवित्र आत्मा कौन है, यीशु मसीह कौन है, क्रूस क्या है, हमने पढ़ा हुआ है, जानते हैं। नहीं मेरी बहन, मैं अगर हजार साल तक जिंदा रहूंगा और हजार साल तक मैं Bible पढ़ता रहूंगा तब भी मैं पूरी तरह Bible को समझ नहीं पाऊंगा, नहीं समझ पाऊंगा। इतना गूढ़ ज्ञान है इसमें, आप नहीं जानते Bible को। जितना आप पढ़ेंगे उतना ही आप आशीष पाएंगे। आमीन। आप एक मसीह हैं, आप एक मसीह हैं। हेलो, हाँ के ना? मसीह भी आप ऐसा चुपचाप बोलते हो? अरे गर्व से बोलो, यस मैं मसीह हूं। आमीन, हालेलुया। मत्ती चौदह का उन्नीस निकालिए। यीशु मसीह ने बारह चेलों को चुना था। मेरी तरफ देखिए, कितने चेलों को चुना था? क्या बहुत पढ़े लिखे थे? अनपढ़ थे, मछुआरे थे, मच्छी का बिजनेस करते थे। Praise the Lord. लेकिन उन बारह यानी कि ग्यारह चेलों की वजह से, बारह की वजह से पूरे संसार में सुसमाचार सुनाया गया। Praise the Lord, hallelujah. क्या किया उन्होंने? ऐसा क्या किया कि पूरे संसार में जाकर सुसमाचार सुनाया? Hello, praise the Lord. देखिए आपका काम क्या है, मसीह का काम क्या है। चौदह का उन्नीस में आप देखिए, जब यीशु मसीह ने पांच हजार लोगों को खाना खिलाया, आमीन। जब पांच हजार लोगों को खाना खिलाया, रेगिस्तान था बिल्कुल, वहां पर लोग नहीं थे, जंगल सा था, वीरान सी जगह थी। और चेलों ने कहा कि भैया आप यीशु मसीह इनको भेजिए कि हम कहां से रोटी देंगे। और यीशु मसीह ने चेलों से कहा तुम ही दो। Praise the Lord. देखिए परमेश्वर आपको वो प्रकाशन देता है कि जब आप उस प्रकाशन के द्वारा उस परमेश्वर की अलौकिक चीजों को समझ सकें।
आमीन। इसके लिए सुनने के कान होने चाहिए, और सुनने के कान इतने ज्यादा शार्प होने चाहिए कि आप जो सुने उसको अंदर ले लें। जिस दिन आपने वचन को अपने अंदर लेना शुरू किया, जिस दिन उस वचन को आपने अपने अंदर जीवित कर लिया, उस दिन आपने मनन किया, उस वचन को अपने जीवन में व्यवहारिक रूप देने की कोशिश की, वचन आपके अंदर काम करेगा। वचन आपके अंदर काम, सिर्फ कलीसिया आने से प्रभु वचन आपके अंदर काम नहीं करेगा, वचन को आपको अपने अंदर लेना पड़ेगा। Praise the Lord, hallelujah. तो क्या काम है यीशु मसीह ने क्या दिया चेलों को काम? पढ़िए बेटा चौदह का उन्नीस।
तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा और,
यीशु मसीह ने यीशु मसीह ने लोगों को घास पर बैठने के लिए कहा और
और उन पांच रोटियां और दो मछलियों को लिया और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को दी और चेलों ने लोगों को।
हाँ हाँ। हाँ
जब सब खाकर तृप्त हो गए तो चेलों ने बचे हुए टुकड़ों से भरी हुई बारह टोकरी उठाई।
हाँ। हालेलुया। बोलिए धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद इस शिक्षा के लिए, धन्यवाद इस प्रकाशन के लिए। Hallelujah, praise the Lord. क्या किया यहां पर? क्या हुआ? कुछ काम किया चेलों ने? नहीं किया। यीशु मसीह ने प्रार्थना की, पांच रोटियां और दो मछलियां, आशीष मांगा। हालेलुया। लेकिन जब स्वर्ग से अलौकिक चीजें आ रही थी, जब आशीष आ रहा था, चेलों ने क्या किया? उन्नीसवां पढ़ो, उन्नीसवां दो, उन्नीसवां। उन पांच रोटियां और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद दिया और रोटियां तोड़ तोड़ को चेलों को दी और चेलों ने लोगों को दी। Praise the Lord. परमेश्वर का राज्य कैसे बढ़ रहा है? आपके ने, आपने क्या काम करना है? हालेलुया। चेलों ने क्या किया? रोटी ली और दी। हेलो हेलो, क्या किया चेलों ने? चेलों ने क्या किया? रोटी ली और दी। आपको क्या करना है? वचन लेना है और देना है। उन्होंने अपनी बुद्धि नहीं लगाई, चेलों ने अपनी बुद्धि नहीं लगाई, जैसी ली वैसी दी। आमीन। यही ज्ञान है, यही प्रकाशन है। Praise the Lord. हम क्यों नहीं दे पाते? क्योंकि हम लेते नहीं हैं।
जिस दिन आप रोटी को, जिस दिन आप वचनों को अच्छी तरीके से लेना शुरू कर देंगे, उस दिन आप देना शुरू करेंगे। चेलों ने कोई काम नहीं किया, सिर्फ लिया और दिया। हालेलुया। हम क्यों नहीं दे पाते? क्योंकि हम प्रॉपर लेते नहीं हैं। हालेलुया। प्रभु क्या सिखाता है? पवित्र आत्मा क्या सिखाता है? कि हमको देना है, लेकिन देने से पहले हमको लेना है। हालेलुया। और लेने में जो दीनता होनी चाहिए, वही दीनता नम्रता देने में भी होनी चाहिए। ये ना आ जाए कि हम दीनता नम्रता के संग ले तो रहे हैं, लेकिन जब देने का भाग आता है तो हमारे अंदर घमंड आता है। देखो ये रोटी मैं दे रहा हूं, ये प्रचार मैं कर रहा हूं, देखो मैं प्रचारक अच्छा हूं। नहीं, मेरा कुछ भी नहीं है। हेलो, मेरा क्या है? मैं तो ले रहा हूं और दे रहा हूं। और क्या किया चेलों ने? सिर्फ लिया और दिया, और बारह टोकरे उन्होंने उठाए। Praise the Lord. कितने टोकरे उठाए? बारह टोकरे। उन्होंने कोई मेहनत की? क्या कहता है यीशु मसीह मत्ती छह का इकतीस में, तुम क्या खाओगे, तुम क्या पियोगे, तुम क्या पहनोगे, इसकी चिंता मत करो, मेरे राज्य की सेवा करो, मेरे राज्य की चिंता करो, ये सारी चीजें तुम्हें दी जाएंगी। Hello, praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर का राज्य किसमें है? Praise the Lord. चौदह का तेरह का तैंतीस पढ़िए, मत्ती तेरह का तैंतीस, मत्ती तेरह का तैंतीस।
उसने एक और दृष्टांत उन्हें सुनाया, स्वर्ग का राज्य खमीर के समान है, जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिला दिया और होते होते वो सब खमीर हो गया।
हाँ। हाँ। हाँ, आमीन। हेलो, क्या किया? ये वचन क्या बता रहा है? ये वचन क्या बता रहा है? एक रोटी ने खमीर का आटा लिया और तीन पसेरी में मिलाया। Praise the Lord. और क्या किया उसने? मिलाती गई, मिलाती गई, मिलाती गई, और वो चीज खमीर हो गई। प्रोसेस जरूरी है आपके जीवन में, वचन का प्रोसेस जरूरी है, प्रक्रिया जरूरी है। हेलो, परमेश्वर का राज्य किसमें है? मिलाने में है। वचन अपने जीवन में आप मिलाएंगे, आज मिलाया आपने, कल मिलाया, परसों मिलाया, वो वचन आपको शुद्ध करता रहेगा, शुद्ध करता रहेगा, सामर्थी बना देगा वो वचन। अगर आपको सामर्थी बनना है, अगर आप चाहते हैं कि परमेश्वर का वरदान आपके जी-, जीवन में आए, तो अपने वचन की प्रक्रिया, अपने वचन को अपने अंदर मिलाते रहिए, मिलाते रहिए, मिलाते रहिए।
छोड़ मत दीजिए कि आज मैंने वचन सुना, आज मैंने वचन पढ़ा और मैं वचन समझ गया, अरे वाह, इतना ही काफी नहीं है, क्योंकि शैतान देख रहा है। शैतान आपके अंदर से वचन चुरा सकता है और चुराता है। Praise the Lord. Hello, पवित्र आत्मा क्यों आपको दिया गया है? ताकि परमेश्वर पवित्र आत्मा आपको बताए, आपको बताए कि उस वचनों की कीमत क्या है। आपने कभी सोचा है यीशु मसीह ने जब बपतिस्मा लिया तो पवित्र आत्मा उन्हें कहां ले गया? हेलो, कहां ले गया? कहां ले गया? जंगल में, रेगिस्तान में ले गया। और वहां पर उन्होंने 40 दिन उपवास रखा। हालेलुया। हालेलुया। लूका 4 का एक पढ़िए।
फिर यीशु पवित्र आत्मा से भरा हुआ यरदन से लौटा और चालीस दिन तक आत्मा के सिखाने से जंगल में फिरता रहा।
हाँ, आमीन। पवित्र आत्मा, यीशु मसीह पवित्र आत्मा से परिपूर्ण, उस पर पवित्र आत्मा उतरा था, याद है? जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया, कबूतर के नाए पवित्र आत्मा आया, उस पर ठहरा और परमेश्वर ने कहा ये मेरे प्रिय पुत्र है, इससे मैं प्रसन्न हूं, इससे मैं अति प्रसन्न हूं। हालेलुया। वो पवित्र आत्मा जो उतरा था वो यीशु मसीह को कहां ले गया? जंगल में। आपको पता है आपके जीवन में परीक्षाएं क्यों आती हैं? आपके जीवन में परीक्षाएं क्यों आती हैं आपको पता है? पवित्र आत्मा चाहता है। Praise the Lord. पवित्र आत्मा चाहता है। आपके अपने कभी आपको गाली देते हैं, क्यों देते हैं? आपकी निंदा करते हैं, आपकी बुराई करते हैं आपके अपने, क्यों करते हैं? क्योंकि परमेश्वर चाहता है। Praise the Lord. आप अपने परमेश्वर के स्वभाव को अपने अंदर लाएं। क्या यीशु मसीह ने कोई पाप किया था? कोई पाप किया था? उनकी निंदा हुई? उनके सामने निंदा हुई? लोगों ने उनके मुंह पे थूका? क्या कोई घिनौना काम किया था उन्होंने? Praise the Lord. लेकिन क्या किया? यीशु मसीह ने परमेश्वर के स्वभाव के द्वारा उनको माफ किया। आमीन। पवित्र आत्मा का काम क्या है? पवित्र आत्मा क्या चाहता है? आपके अंदर परमेश्वर का स्वभाव आ जाए, उसकी यह मंशा है। उसकी मंशा है कि आपके अंदर उसका स्वभाव आ जाए। Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. पवित्र आत्मा क्यों है आपके अंदर?
ताकि आप में प्रभु का स्वभाव आए। उत्पत्ति 1:26 में आपने क्या पढ़ा था कि आओ हम इन्हें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचें। Praise the Lord. परमेश्वर ने क्या कहा था कि आप इन मेरी समानता में आ जाएं। पढ़ो उत्पत्ति 1 का 26 पढ़िए, जल्दी पढ़िए।
फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाए।
हाँ, आमीन। यानी कि परमेश्वर ने मनुष्य को अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा। हालेलुया। लेकिन उत्पत्ति 3 में जब उसने पाप किया तो परमेश्वर की समानता निकल गई, उसका स्वभाव निकल गया। प्रभु में वो, मनुष्य में वो समानता नहीं आई, क्योंकि परमेश्वर आपके अंदर तब आएगा जब आप पवित्र होंगे। जब आप में पाप होगा परमेश्वर आपके अंदर काम नहीं कर सकता, परमेश्वर आपके अंदर नहीं आ सकता। हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह धरती पर आए और उन्होंने अपना बलिदान दिया ताकि हम शुद्ध हो जाएं और परमेश्वर से अपना संबंध बना सकें। हालेलुया। तो यहां पर क्या हुआ कि परमेश्वर ने हमें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा, लेकिन उत्पत्ति 3 में जैसे ही शैतान का पाप, जैसे ही शैतान ने उनके द्वारा पाप कराया, आदम और हव्वा के अंदर पाप आया, उसी समय परमेश्वर की समानता हट गई, परमेश्वर का स्वरूप हट गया। लेकिन यीशु मसीह के द्वारा जब यीशु मसीह धरती पर आया तो उसने अपने बलिदान से, अपने लहू से, अपने बलिदान से उसने हमें शुद्ध किया, पवित्र किया। Praise the Lord. और हमारी आत्मा को जिंदा किया। हालेलुया। और हम पवित्र बन गए। क्या बन गए हम? पवित्र बन गए। तब उसने अपनी आत्मा को हमारे अंदर भेजा, पवित्र आत्मा को हमारे अंदर भेजा, ताकि हम उसकी आत्मा के द्वारा अपने अपनी पवित्रता को बना के रखें। हेलो, आमीन। आप नहीं जानते परमेश्वर आपसे कितना प्रेम करता है, कितना प्रेम करता है आप नहीं जानते, आप सोच नहीं सकते। आप यीशु के बलिदान को समझिए, आप उस क्रूस को समझिए जिस पर यीशु मसीह ने बलिदान दिया था। He is the only one, कोई दूसरा नाम इस धरती पर नहीं है। हालेलुया। वो मर के जिंदा हुआ। हालेलुया। परमेश्वर ने अपनी आत्मा आपके अंदर इसलिए डाली है ताकि आपका स्वरूप, परमेश्वर का स्वरूप आप में आए, परमेश्वर की समानता आप में आए और आप परमेश्वर को जान सकें, आप परमेश्वर के अनुग्रह को जान सकें। Hallelujah, praise the Lord. पहला कुरिन्थियन सेकंड 9 10 11 12, फर्स्ट कुरिन्थियन सेकंड 9 10 11 12।
पर, परंतु जैसा लिखा है, जो बातें आंख ने नहीं देखी और कान ने नहीं सुनी और जो बातें मनुष्य के चित्त में नहीं चढ़ी, वे ही है जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की है।
हाँ, आमीन। हाँ हाँ, आमीन।
हालेलुया। आप जानते हैं जिन बातों को आपकी आंखों ने देखा भी नहीं, ना आपके मस्तिष्क ने सोचा है, परमेश्वर ने उन बातों को अपने प्रेम करने वालों के लिए तैयार किया है। Praise the Lord. इसका दसवां बताइए, दसवां।
परंतु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया।
आमीन। परमेश्वर ने कैसे प्रकट किया? हेलो, किसके द्वारा? क्या आप पर प्रकट है? कितने लोग जानते हैं कि कौन सी बातें जो आपने नहीं देखी, जो आपने नहीं सोची, उनको जानते हैं आप? जानते? बताइए, आप जानते हैं? नहीं जानते, क्योंकि आप आत्मा की अगुवाई में नहीं चल रहे हैं। आपने कभी आत्मा से मांगा है, प्रार्थना करी है, घुटने टेके हैं कि पवित्र आत्मा मुझे वो बताइए जो परमेश्वर मेरे लिए करना चाहता है, जो परमेश्वर के मन में मेरे लिए है, मुझे बताइए। क्या आपने कभी प्रार्थना की है? हेलो, नहीं की है। आप प्रार्थना कर रहे हैं अपनी नौकरी के लिए, आप प्रार्थना कर रहे हैं अपने धंधे के लिए, आप प्रार्थना कर रहे हैं मेरी शादी हो जाए, मेरे बच्चा हो जाए। बहुत छोटी चीजें मांग रहे हैं आप। जो चीजें आप मांगते हैं ना, उसका कोई अस्तित्व नहीं है, उसका कोई अस्तित्व नहीं है। आज आपकी नौकरी है, कल नहीं भी हो सकती। आज आपका धंधा अच्छा है, कल खत्म हो सकता है। आज आपकी शादी है, कल नहीं भी हो सकती। Praise the Lord. परमेश्वर आपको वो देना चाहता है जो अनंत काल के लिए आपके पास रहे। जिसने अपने इकलौते पुत्र को आपको दे दिया, क्या वो आपको सब कुछ नहीं देगा? क्यों नहीं मिल रहा आपको सब कुछ? क्योंकि आप उसके अनुसार नहीं चल रहे हैं, क्योंकि आप उसकी आत्मा के अनुसार नहीं चल रहे हैं। इसका ग्यारहवां पढ़िए,
मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बातें जानता है?
ध्यान से समझिए।
केवल मनुष्य
मनुष्यों में से, एक मिनट बेटा, मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बात को जानता? आप जानते हैं अपने पड़ोसी के मन की बात? इसके मन में क्या है आपको जानते हैं? इनकी आत्मा में क्या आप जानते हैं? नहीं जानते ना। अपने पिता की आत्मा में क्या जानते हैं आप? परमेश्वर की आत्मा में क्या जानते हैं आप? क्या लिखा हुआ? पढ़े, पढ़िए वचन।
मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बातें जानता है?
हाँ।
केवल मनुष्य की आत्मा जो उसमें है।
हाँ,
वैसी ही परमेश्वर की बातें भी कोई नहीं जानता, केवल परमेश्वर का आत्मा।
आमीन। हेलो, परमेश्वर के मन में क्या है वो कौन जानता है? उसका आत्मा। बोलिए, उसका आत्मा, उसका आत्मा। और उसका आत्मा कहां है? आमीन।
उसने अपना आत्मा हमें दिया है। हेलो, अगर आप जानना चाहते हैं कि परमेश्वर के मन में क्या है, अपनी परमेश्वर की आत्मा की अगुवाई में चलिए, पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलिए, उससे पूछिए। क्यों नहीं पूछ रहे हैं आप? क्योंकि आपने उसका संबंध अच्छा नहीं बनाया, आपने रिलेशन नहीं बनाया अपने पड़ोसी से। रात को आपके आपको मतलब चाय पीने की इच्छा हुई और अपने घर में शुगर नहीं है, चीनी नहीं है, और आपने कहा यार बारह बज गए हैं यार, चाय पीने की इच्छा है यार, कॉफी पीने की इच्छा है, क्या करें यार, शुगर नहीं है। बीवी ने कहा शुगर नहीं है। फिर बीवी ने बताया अरे देखो आज ही मैंने देखा है पड़ोस का राशन आया है, आज ही मैंने देखा है, बीवियां ही देखती हैं, पड़ोस पड़ोस वाला राशन लेकर आया है और उसमें चीनी भी होगी, जाओ लेकर आओ, मैं तुम्हें कॉफी बना के देती हूँ फिल्टर वाली। हालेलुया। मुझे किसी ने वादा किया था फिल्टर वाली, अभी तक नहीं पिलाई है। हालेलुया। फिल्टर वाली चाय कॉफी मैं आपको पिलाऊंगी। लेकिन बंदा कहता है मैं ले तो आऊं, लेकिन यार आज तक हमने इसके संग हाय हेलो नहीं की है, इनकी लड़ाई होती है तो हम इनसे बात ही नहीं करते हैं, इनके संग हमारा संबंध अच्छा नहीं है, कैसे लें? आपको पता है शुगर मिल सकती है, इच्छा भी है, लेकिन संबंध अच्छे नहीं है। वही संबंध आपने पवित्र आत्मा से नहीं बनाया। पवित्र आत्मा आपके अंदर है। पवित्र आत्मा किसके अंदर है? बोलो मेरे अंदर है। पिता का आत्मा मेरे अंदर है। अंगीकार करो। आप जानते हैं आप कौन है? उसने अपना आत्मा आपको दिया है। बारहवां पढ़ो इसी का।
परंतु हमने संसार की आत्मा नहीं, प,
परंतु हमने संसार की आत्मा नहीं, परंतु वो आत्मा पाया है जो परमेश्वर की ओर से है, कि हम उन बातों को जाने जो परमेश्वर ने हमें दी है। देने वाला नहीं है। आप याद करिए, परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें सब कुछ दे दिया है, सब कुछ दे दिया है। हमें सामर्थ दे दिया है, हमें अधिकार दे दिया है, हमारे अंदर वरदान है, परमेश्वर का आशीष है, हमें सब कुछ दे दिया है, लेकिन हम उसको यूज नहीं कर रहे हैं। हालेलुया। हम उसको यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें पता ही नहीं है वो कहां है, क्योंकि हमने उसको कभी खोजने की कोशिश ही नहीं की।
कभी खोजने की कोशिश ही नहीं की। हम तो रोज अपना वॉलेट देखते हैं, आज आज वॉलेट में कितने पैसे हैं, अच्छा दिन का किराया निकल जाएगा, आज कितना घर में राशन है। हम सिर्फ वही तक सीमित हैं। हम उस जहान को देखना ही नहीं चाहते जो परमेश्वर ने हमारे लिए रचा है। पवित्र आत्मा हमारे अंदर क्यों है? ताकि वो हमारा संबंध उस जहान से बनाए जो अलौकिक है, स्पिरिचुअल है। उस जहान से हमारा रिलेशन हम बनाने की कोशिश ही नहीं करते। और मैं आपको सच कह रहा हूं, जिस दिन आपने उसके संग रिश्ता बनाना शुरू कर दिया ना, आपको बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप जो चाहेंगे वो होगा। आप नहीं जानते हैं आप कौन हैं। हम छोटी छोटी चीजों के लिए भाग रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं, झुक रहे हैं। Praise the Lord. उस सामर्थ्य को जो परमेश्वर ने हमारे लिए धरती पर भेजा है, आपको पता है, दूसरा दूसरा इतिहास सोलह का नौ, दोबारा पढ़िए जरा। दूसरा इतिहास सोलह का नौ। हेलो,
उसका गीत गाओ, उसका भजन करो।
दूसरा इतिहास सोलह का नौ।
देख, यहोवा की दृष्टि सारी पृथ्वी पर इसीलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है उनकी सहायता में वो अपनी सामर्थ दिखाए।
आमीन। क्योंकि यहोवा ने सोलह का नौ, हाँ दूसरा, क्योंकि यहोवा ने, यहोवा की आंखें समस्त पृथ्वी पर फिरती रहती हैं कि जिनका हृदय संपूर्ण रीति से उसका है। किस रीति से? पूरी रीति से, ये नहीं आधा अधूरा। संडे के संडे हमने Bible पढ़ ली, संडे के संडे हम प्रभु को जानते हैं, बाकी दिन हम प्रभु को नहीं जानते। हाँ बोलिया बोलिया, praise the Lord, praise the Lord. संपूर्ण रीति से वो क्या कहता है, देखो यहोवा की दृष्टि पृथ्वी पर इसलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है, यानी कि संपूर्ण रीति से रहते हैं, उनकी सहायता में वो अपना सामर्थ्य दिखाता है। आमीन। परमेश्वर अपना सामर्थ्य दिखा रहा है। अब सोचिए, अगर आपको एक कंपनी में नौकरी कर, नौकरी करनी है और देश का प्रधानमंत्री आपकी हेल्प कर रहा है, आपके लिए बोल रहा है, तो आपको सर्विस मिलेगी कि नहीं मिलेगी? Praise the Lord. अगर आपका मन पूरी तरीके से परमेश्वर में है, तो वो आपकी सहायता के लिए, किसकी सहायता के लिए? हालेलुया। यही तो पवित्र आत्मा चाहता है, यही तो पवित्र आत्मा का काम है कि जब आप पूरी तरीके से उसकी सेवा में, उसमें मन लगाते हैं तो पवित्र आत्मा उसके सामर्थ्य को आपके जीवन में प्रकट करता है। हालेलुया। आप नहीं जानते हैं, आपके पास खजाना है, आपके पास सामर्थ्य है, और हम भीख मांग रहे हैं। एक मां थी बेचारी, एक गांव में रहती थी, अनपढ़ थी, उसका बेटा बहुत लायक था, चल रहा था काम। एक नौकरी का, उसके बेटे को नौकरी आई बाहर, आउट ऑफ इंडिया, अमेरिका से। और माँ ने कहा तू जाएगा बेटा? बेटा ने कहा मैं नहीं जाऊंगा, आप बूढ़ी हो, मैं आपको छोड़ कर नहीं जाऊंगा। सब गांव वाले ने कहा अरे भाई हमारे गांव में आज तक कोई अमेरिका नहीं गया, तू पहला होगा यार, तू जा यार, हमारे गांव का नाम बढ़ जाएगा, हम तेरी माँ की रक्षा करेंगे, सेवा करेंगे, भाई तू जाओ। तो बेटा तैयार हो गया, तो माँ चिंता ना कर, मैं वहां से पैसे भेज दिया करूंगा, तू बिल्कुल चिंता मत कर, मैं हूं। और बेटा अपनी माँ से बहुत प्यार करता था। खैर बेटा चला गया। हर महीने में एक लेटर आना शुरू हो गया। बेटे का लेटर अपनी माँ के पास आता था, मैं ठीक हूँ माँ, तू कैसी है, ठीक चल रहा है, खेत कैसे हैं, जानवर कैसे हैं, पूछता था सब कुछ। दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, चार महीने हो गए, हर महीने लेटर आ रहा था, पैसा नहीं आ रहा। लेटर आ रहा है, पैसा नहीं आ रहा है। और माँ की हालत दिन पर दिन, उसकी साड़ी अब फट गई, घर में जो व्यवस्था थी खत्म हो गई, जाले पड़ गए, खाने को नहीं है। एक दिन उसको दूर की बहन दूसरे गांव से इस गांव में आई और उसने देखी अपने माँ की हालत, अपनी चाची की हालत देखी, चाची क्या हाल है, ये तेरा क्या हुआ, और भैया कहाँ गया? कहता भैया तेरा अमेरिका गया हुआ बेटा, तो तेरी हालत ऐसे कैसे, वो पैसे नहीं भेज रहा है। तो क्या करूं, जब से गया बोला तो था उसने पैसे भेजूंगी, लेकिन लेटर आ रहा है, पैसा नहीं आ रहा है। उसने कहा दिखाओ मुझे लेटर दिखाओ। वो लेटर उसने देखे तो हर लेटर के पीछे एक चेक था। वो चेक ही नहीं, वो चेक देखती नहीं थी, वो समझ रही थी कि मनी ऑर्डर आएगा, कैश मुझे कोई पैसा देगा। पैसा है उसके पास, हेलो, ज्ञान नहीं है उसके पास। क्या नहीं है? ज्ञान नहीं है। Praise the Lord. आप सबके साथ पवित्र आत्मा का सामर्थ है, लेकिन फिर भी आप शैतान से डर रहे हैं। आज शैतान ये करेगा, आज शैतान ने ये किया, आज मैं वहां गया था उसने ये किया, आज वो किया। अरे आपके पास पवित्र आत्मा का सामर्थ है।
लेकिन वो सामर्थ्य कब काम करेगा? जब आप पवित्र आत्मा की अगुवाई में आगे चलेंगे। जब तक आप पवित्र आत्मा की अगुवाई में नहीं चलेंगे, आपको वो आशीष नहीं मिलेगा। Praise the Lord. रोमियो आठ का एक क्या कहता है कि जो प्रभु में यीशु मसीह में है उनको दंड की आज्ञा नहीं है। Praise the Lord. रोमियो आठ का एक और सोलह पढ़ो।
अतः अब जो मसीह यीशु में है उन पर दंड की आज्ञा नहीं, क्योंकि वे शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं।
हाँ, सोलवा, सोलवा,
आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है
पवित्र आत्मा अपने आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है। आगे
कि हम परमेश्वर की संतान है।
कि हम,
परमेश्वर की संतान है।
बोलिए मैं परमेश्वर की संतान हूं।
मैं परमेश्वर की संतान हूँ।
अपने पड़ोसी से बोलिए मैं परमेश्वर की संतान हूं।
मैं परमेश्वर की संतान हूँ।
हालेलुया। उसको बताइए कि मैं कौन हूं, आपकी आइडेंटिफिकेशन क्या है। कभी आपने आईने में खड़े होकर बोला कि मैं कौन हूं? अपनी आइडेंटिफिकेशन को पहचानिए कि आप कौन हैं। घर से कभी निकलिए ये सोचकर कि मैं परमेश्वर की संतान हूं। आपको लगेगा कि ये पूरा जहान मेरा है, ये मेरे पिता का संसार है। मैन, ये किसका संसार है? मेरे पिता का संसार है। आमीन। जब अपने घर में जाते हैं तो आपकी छाती चौड़ी होती है ना, ये मेरे पिता का घर है यार, मेरे पापा का घर है, दिस इज माइन। आमीन। उसकी गवाही, उसको समझना जरूरी है। इसलिए उस आत्मा को समझिए, उस आत्मा को जानिए। हालेलुया। जब आप प्रभु में नहीं थे तो पाप आपके जीवन में आता था और आपको जो चाहे वो करता था और आप वही करते थे जो आप, आप नहीं चाहते थे फिर भी करते। रोमियो सात का पंद्रह और उन्नीस पढ़िए पढ़िए जल्दी से। रोमियो सात का पंद्रह और उन्नीस, रोमन सेवन फिफ्टीन एंड नाइनटीन।
जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वो नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृण, घृणा आती है वही करता हूँ।
हाँ, जिससे मुझे घृणा आती है मैं वही करता हूं, जो मैं सोचता हूं मैं नहीं करूंगा, ये पाप है मैं नहीं करूंगा, लेकिन वही करता था। उन्नीसवां पढ़ो,
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वो तो नहीं करता, परंतु 19
नाइनटीन, हाँ दोबारा पढ़ो।
क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वो तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही किया करता हूँ।
आमीन। कब था? जब आपके अंदर आत्मा नहीं थी, जब आपके अंदर प्रभु नहीं था, जब आप शुद्ध नहीं हुए थे।
तब ऐसी स्थिति आती थी, नहीं यार, जो दारू पीने वाले हैं, विस्की पीने वाले हैं, वो रोज सुबह कहेंगे नहीं यार शाम को नहीं पीने, नहीं गलत है, ये विस्की बहुत गलत है। लेकिन शाम होते होते कोई दोस्त आ जाएगा, कोई कुछ आएगा, भाई चलते हैं आज, देखो सिर्फ आज ही है, कल नहीं। आमीन। क्योंकि आप अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि आपको किसका कंट्रोल है? शैतान का। आपके अंदर किसका कंट्रोल है? पाप का। हालेलुया। इसलिए पवित्र आत्मा आपके अंदर है ताकि आपको शक्ति दे और आप कंट्रोल कर सकें। यस, इसलिए मेरे भाई मेरी बहन, पवित्र आत्मा के द्वारा जीवन बिताना बहुत जरूरी है। अगर हम पवित्र आत्मा के ब, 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 बताना, पवित्र आत्मा के बिना जीवन जिएंगे, हम मसीह जीवन नहीं जी सकते। अगर आपके जीवन का आधार, अगर मसीह जीवन जीने का आधार आत्मा है, तो ही आप आशीष पा सकते हैं, तो ही आप जीवन जी सकते हैं। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए परमेश्वर ने आत्मा को देकर अन्य भाषा दी है, आत्मा की भाषा दी है। हालेलुया। पहला कुरिन्थियन चौदह का नौ, चौदह का दो, जल्दी पढ़िए, चौदह का दो, पहला कुरिन्थियन चौदह का दो। क्योंकि जो अन्य भाषा में बातें करता है वो मनुष्यों से, से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है, इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता, क्योंकि वो भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है। किससे बात करता है? आत्मा की बातें। जैसे आप, मैं, हम बोलते हैं, जैसे हम पूरे कलीसिया में नहीं बोलते हैं क्योंकि इनको समझ नहीं आता, लेकिन जब भी हम विश्वास में हों, जब भी हम उन आत्माओं के साथ हों जो अन्य भाषा जिनको पता है, हमें बोलनी चाहिए। प्रेज़ the Lord. अन्य भाषा बहुत जरूरी है, बहुत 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 जरूरी है। आजकल जो मना करते हैं वो गलत काम करते हैं, गलत काम करते हैं, पाप करते हैं कि अगर आप आत्मा को रोक रहे हैं, उसकी भाषा, उसको बोलने से आप आत्मा को रोक रहे हैं। और आत्मा कब बोलेगा? हमारे द्वारा बोलेगा। आत्मा कब बोलता है परमेश्वर से? हमारे द्वारा। जब हम आत्मा में अन्य भाषा बोलते हैं तो हम परमेश्वर से बातें करते हैं। यानी कि अ-, अ-, अगर आप अन्य भाषा बोलने से मना करते हैं तो आप ये चाहते हैं कि परमेश्वर से बातें ना हो। आठ का छब्बीस, रोमियो आठ का छब्बीस।
इस
पवित्र आत्मा हमारे अंदर क्यों है? ताकि हमारे अंदर परमेश्वर का स्वभाव आए।
हालेलुया। ध्यान से समझिए, बोलिए आठ का छब्बीस।
इसी इसी रीति से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है,
आत्मा भी, किसका आत्मा? परमेश्वर का आत्मा हमारी दुर्बलता में, हमारी निर्बलता में, हमारी कमजोरी में हमारी सहायता करता है। कैसे?
क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भर कर जो बयान से बाहर है हमारे लिए विनती करता है।
हाँ, आमीन। पवित्र आत्मा हमारी निर्बलता के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करता है। कब करेगा? जब आप अन्य भाषा बोलेंगे। आप नहीं जानते अन्य भाषा आप क्या बोल रहे हैं, या तो अनुवाद करने वाला हो। आप, आपको अगर अनुवादक नहीं मिला है, आप नहीं जानते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको बोलना नहीं है। आपको जब बोलना है, क्यों बोलना है? क्योंकि इसमें लिखा हुआ है आत्मा आपके लिए प्रार्थना करता है। आपको नहीं पता कि आपको प्रार्थना कैसे करनी चाहिए। हालेलुया। आप प्रार्थना कर रहे हैं कि मुझे नौकरी मिल जाए, प्रभु दया करिए मुझे नौकरी मिल जाए, मेरा धंधा अच्छा हो जाए, मुझे लड़की अच्छी मिल जाए, शादी हो जाए। लेकिन पवित्र आत्मा जो आपके अंदर है वो जानता है आपके अंदरूनी मनुष्यत्व को। वो कह रहा है नहीं, ये जो अनिल कोचर है थोड़ा सा अभी इसमें गुस्सा है, थोड़ा सा इसमें स्वार्थ भी है, थोड़ा सा इसमें घमंड है। कौन कह रहा है ये? पवित्र आत्मा, जो कहां है? मेरे अंदर है। यानी कि वो जानता है। तो उसकी इच्छा पिता से क्या है कि इसका घमंड दूर करिए, इसका स्वार्थ निकाल दीजिए पिता। इसको आपने चुना है लेकिन अभी भी इसमें स्वार्थ है, इसको आपने चुना है लेकिन अभी भी ये संपूर्ण नहीं है, सिद्ध नहीं है। तो आत्मा आहें भर भर कर हमारे लिए प्रार्थना करता है कि इसको सिद्ध करिए, इस आदमी को जिसके अंदर मैं हूं उसको सिद्ध करिए। इसलिए वो आहें भर भर कर प्रार्थना करता है। सत्ताईसवां,
और मानो और मनों को जांचने वाला जानता है कि आत्मा की मनसा क्या है,
और मनों को जांचने वाला जानता है कि आत्मा की मंशा क्या है, आत्मा की इच्छा क्या है, आत्मा क्या चाहता है। आमीन। आगे,
क्योंकि वो पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार विनती करता है।
आमीन। पवित्र लोगों के लिए कौन? क्योंकि वो कौन? पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा परमेश्वर की इच्छा के अनुसार पवित्र लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं। परमेश्वर की इच्छा क्या है पूरी Bible में? उसकी इच्छा क्या है कि मेरा स्वभाव आप में आए, आप मेरी योजनाओं को समझें। या उसकी इच्छा है कि आपको आज दस हजार मिल रहा है, कल बीस हजार मिल जाए, ये इच्छा है उसकी। आज आपके समोसे पाँच सौ पाँच सौ बिक रहे हैं, आप चाहते हैं हजार बिक जाए, उसकी ये इच्छा नहीं है। वो चाहता है आपको स्वर्ग में लेना, वो चाहता है आपके अंदरूनी मनुष्यत्व को बनाना।
वो ये वो इंटरेस्टेड नहीं है कि आपकी जेब में पैसा आया, अरे वो तो आपको कहीं से भी उठा लेगा। उसने पांच हजार लोगों को रोटी खिलाई, पांच रोटी और दो मछलियों से उसने पांच हजार नहीं बारह हजार लोगों को रोटी खिलाई। उसके लिए क्या संभव है? चालीस साल तक इजरायलियों को उसने मन्ना दिया, पत्थरों से पानी दिया, उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। उसके लिए सिर्फ यह जरूरी है, उसकी इच्छा है कि जिस बच्चे को मैंने चुना है वो मेरे स्वभाव में आगे बढ़े, वो मेरे वचनों में आगे बढ़े, वो मेरी आज्ञाओं के अनुसार चले, जो मैं दे रहा हूं वो उस आगे दे। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. तो पवित्र आत्मा हमारे लिए बहुत जरूरी है और पवित्र आत्मा की भाषा हमारे लिए बहुत जरूरी है। इसलिए विश्वास करिए और परमेश्वर की आत्मा की अगुवाई में अपने जीवन को बिताइए। आज से प्रार्थना करिए कि परमेश्वर तेरी आत्मा की अगुवाई में मैं चलूं, कोई भी ऐसा काम ना करूं जो आपकी आत्मा की दृष्टि में गलत है। इसलिए चार का तीसवां पढ़ो, इफिसियों चार का तीसवां। इसीलिए ये बहुत अच्छा वचन है, चार का तीसवां, इफिसियों चार का तीसवां, ध्यान दीजिए।
परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो।
पवित्र आत्मा को शोकित मत करो। शोकित यानी कि ग्रीफ, दुखी मत करो। पवित्र आत्मा को दुखी मत करो। कैसे होता है पवित्र आत्मा दुखी? आपके माँ बाप कब दुखी होते हैं? माँ बाप का बच्चा जब गलत रास्ते पे जा रहा है, माँ बाप का बच्चा जब उनकी बात नहीं मान रहा है, जब वो बच्चा, बच्चा जब वो काम कर रहा है जो माँ बाप को पसंद नहीं है, तो माँ बाप दुखी होते हैं, है कि नहीं? Praise the Lord. यानी कि आप अगर पवित्र आत्मा के बताए हुए कामों के अनुसार नहीं चल रहे हैं तो आप पवित्र आत्मा को दुखी कर रहे हैं। अब आप Facebook देख रहे हैं और उसमें गलत चीजें आ रही हैं और पवित्र आत्मा आपके अंदर है, तो आप पवित्र आत्मा को दुखी कर रहे हैं, आप शोकित कर रहे हैं। आपके अंदर जो आत्मा है, जो आपको लेके जाने वाली है रैप्चर में, एक चिन्ह के रूप में आपके अंदर है। इसलिए गलत चीज मत देखिए, गलत चीज मत सुनिए, गलत चीज मत बोलिए, क्योंकि आप पवित्र, पवित्र आत्मा को ग्रीव कर रहे हैं, ग्रीव, शोकित कर रहे हैं। कभी भी शोकित करने की कोशिश मत करिए। पवित्र आत्मा जो चाहता है वो करिए। इसलिए अपनी संगति को सुधारिए, गलत संगति में मत रहिए, अच्छी संगति में रहिए। Praise the Lord. इसलिए आज से पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलिए, नहीं तो आपका मसीह जीवन आपको उन्नति नहीं देगा। पवित्र आत्मा की अगुवाई में ही अपने जीवन को संभालिए। Praise the Lord.
आज का वचन आपको अच्छा लगा? हाँ के ना? मैं विश्वास करता हूं परमेश्वर आपको आशीष दे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, धन्यवाद। पवित्र आत्मा को अपना जीवन का आधार बनाइए। गॉड ब्लेस यू. प्रभु आपको आशीष दे। हालेलुया।